नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बिहार में डीएलएड का ऑनलाइन फॉर्म 2024 ऑलरेडी निकला हुआ है। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बात करेंगे ना, दो कॉलेजेस होता है। एक होता है दोस्तों सरकारी कॉलेज, उसमें कितना रुपया आपका एडमिशन का लगता है। एक होता है प्राइवेट, उसमें आपको कितना लगेगा और कितना नंबर लाने पर आपको सरकारी कॉलेज मिलता है और कितना नंबर लाने पर आपको प्राइवेट। दोनों का खर्चा का अंतर देखोगे ना, एक जगह दोस्तों जो एक रुपये लग रहा है तो एक जगह तीन रुपये, यानी तीन गुना प्राइवेट में खर्चा है। तो भाई कितना नंबर हम लाएं कि हमारा सरकारी में एडमिशन हो जाए और कितना नंबर लाए कम से कम भैया कोई तो मिल जाए, क्योंकि टीचर में ये भी है ना कि भैया हर साल पचास हज़ार वैकेंसी आएगा। वर्तमान में आप लोगों ने देखा होगा एक लाख सत्तर हज़ार पिछला वैकेंसी, एक लाख बीस हज़ार इसकी प्रक्रिया चल रही है और अगस्त में भी पचास हज़ार से लेकर एक लाख के बीच में वैकेंसी निकलने वाला है। तो हर साल पचास हज़ार आपको बिहार सरकार ने बोला कि वैकेंसी आने वाली है, तो भैया सारा बच्चा इसी में लगा हुआ है, बहुत सारे बच्चों का रुचि होगा। पहले दोस्तों एक चीज़ और भी मैं आपको बता देता हूँ ना, पहले इसमें ढाई लाख से लेकर दोस्तों तीन लाख के बीच में बच्चा फॉर्म अप्लाई करता था, ढाई से तीन लाख। अब की बात दोस्तों ये तादाद आपका बढ़ने वाला है, लगभग लगभग अगर बात करें तो आपका पाँच लाख से ज़्यादा इसमें फॉर्म गिरने वाला है। तो सारा प्रक्रियाएं आपको बताएंगे, कौन कौन भर सकता है वो तो ऑलरेडी हमने वीडियो बना रखा है। बस ट्वेल्थ आपने किया है ना, जनरल है, ओबीसी है, जिसको बिहार में बीसी बीसी के नाम से जाना जाता है, तो आप लोग फिफ्टी परसेंट आपका ट्वेल्थ में है क्वालिफिकेशन, बस ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए और फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, बाकी ये ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों एससी है, एसटी है तो आपको पैंतालीस परसेंट है ना ट्वेल्थ में, तब भी भर सकते हो। ये सब बेसिक जानकारी है, आगे आपको सारा कुछ डिटेल में बात करेंगे।
बाकी दोस्तों आप लोग फोटोग्राफ और सिग्नेचर के बारे में पूछ रहे थे किस कलर का फोटो होना चाहिए, तो देखो यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है रंगीन फोटो हाल ही का खींचा होना चाहिए और बैकग्राउंड जो है ना मतलब वो सफ़ेद या अथवा हल्का रंग का होना चाहिए। सफ़ेद हो तो चलेगा या कोई भी हल्का रंग हो तो वो चल जाएगा, ठीक है। कैमरे के सामने अच्छी तरह से खींचा होना चाहिए, आंख और चेहरा स्पष्ट दिखाई देना चाहिए। बाकी है बाकी टोपी वगैरह तो वो सब आपको दिया गया कि नहीं पहन के खिंचवाना, तो ये दोस्तों ज़्यादा कुछ दिक्कत होने वाला नहीं है। बाकी दोस्तों डेट ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आप लोगों में डेट फिर से मेंशन कर देता हूँ कि भैया लास्ट डेट है ना भैया पंद्रह, तो आपको दस ही मान के चलना है क्योंकि लास्ट में सर्वर स्लो हो जाता है दिक्कत हो, होने लगेगा, ठीक है। और दोस्तों इसमें नॉर्मलाइजेशन की भी प्रक्रिया अपनाई जाती है, अगर होगी, अगर एक से ज़्यादा शिफ्टों में एग्जाम होता है तो ये आप लोग पढ़ सकते हो, यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। जाहिर सी बात है आपका एक से ज़्यादा शिफ्ट में होगा तो आपको ये आपका नॉर्मलाइजेशन होगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे ना आरक्षण का सीमा बिहार में इस बार बदल गया है, क्योंकि भैया जातीय जनगणना हुआ उसके बाद आरक्षण का सीमा बदल गया, तो उसके अनुसार भी दोस्तों यहाँ पर वैकेंसियाँ हैं। देखो जैसे आरक्षण की सीमा वैकेंसी नहीं दोस्तों सीट रहता है। देखो सबसे पहले एससी है, एसटी है, आपका बीसी है, एबीसी है, आर्थिक रूप से कौन ईडब्ल्यूएस हो गया, तो देखो बीस, दो, अठारह, पच्चीस और दस परसेंट ये सब आपका है भैया, ठीक है।
और मेन हमारा मकसद है बताने का सरकारी और प्राइवेट का खर्चा कितना होगा, ठीक है। देखो सबसे पहले दोस्तों आपको पता है ये कितना साल का होता है, दो साल का होता है। दो साल में अगर सरकारी आपको करना है तो खर्चा पहले बताता हूँ, कितना नंबर लाना है वो भी बताता हूँ। फर्स्ट ईयर के दोस्तों अगर हम बात करें ना, तो पहला साल फर्स्ट ईयर आपका कितना खर्चा होगा? देखो दोस्तों हर वीडियो में हमने बता रखा है, मिनिमम अगर हम खर्चा की बात करें ना तो आपका फर्स्ट ईयर ये दोस्तों आपका दस हजार रुपये से लेकर बीस हजार रुपये के बीच में आपका खर्चा होगा फर्स्ट ईयर का, ठीक है। सेकेंड ईयर भाई कितना होगा, सेकेंड ईयर की भी ये बात कर लेते हैं। देखो सेकेंड ईयर की अगर हम बात करें ना, इसमें भी दोस्तों आपका दस हजार से लेकर बीस हजार के बीच में खर्चा होगा, ठीक है। ये डिपेंड करता है कॉलेज बाई कॉलेज का अपना अपना होता है खर्चा का। आप अगर पास में मिल जाता है अच्छा कॉलेज, आपको अप्लाई करते समय शायद बारह कॉलेज चुनने का ऑप्शन होता है, तो आप लोग प्रेफरेंस डाल सकते हो जो भी आपका पास में है, दूर नहीं भरना है आपको, क्योंकि भैया डेली जाना आना समस्या हो जाएगा। अगर आपको कंपटीशन का भी तो तैयारी करना है ना तो पास में करो, डेली घर आ जाओ, अब बाकी तैयारी करो। ये खर्चा टोटल अगर खर्चा की बात करें ना, टोटल आपका कितना खर्चा होगा, देखो बीस हजार से लेकर दोस्तों चालीस हजार खर्चा होता है, ठीक है। एक एवरेज मान लो तीस हजार के आसपास। उसके बाद जाने का आने का तो वो अलग है, दो चार हजार होगा दोस्तों आपका तो होगा हर सेमेस्टर, वो अलग चीज़ है, या पाँच हजार वो तो आपका खर्चा उसका उसको तो मतलब जोड़ना बेकार है। ये दोस्तों मैंने शुद्ध आपका खर्चा बता दिया इतना। अब दोस्तों इसके लिए कितना नंबर लाना होगा ये भी तो आपको मन में सवाल आएगा ना, वो भी हम आपको बताएंगे। पहले प्राइवेट का खर्चा बता देते हैं।
अब इसकी तैयारी आपको चक्षु पब्लिकेशन का बुक से करना है, ठीक है। Bihar D.EL.ED संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 न्यूनतम पाठ्यक्रम पर आधारित दोस्तों ये चक्षु पब्लिकेशन का बुक है। ये संपूर्ण स्टडी गाइड है। स्टडी गाइड में संपूर्ण क-, सिलेबस कवर किया जाता है। साथ में इसमें आपको चार सॉल्व पेपर भी देखने को मिल जाएगा और तीन हजार से ज़्यादा आपको बहुविकल्पीय प्रश्न भी शामिल किया गया है। यानी कंप्लीट आपका तैयारी स्टडी गाइड के माध्यम से चक्षु पब्लिकेशन से बुक से हो जाएगा। और दोस्तों स्टडी गाइड के अलावा चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, दोनों से आपका कंप्लीट तैयारी हो जाएगा। अगर तैयारी को और मजबूत करना चाहते हो ना तो प्रैक्टिस सेट भी आपको ले लेना है, ठीक है। प्रैक्टिस सेट में आपको 20 प्लस प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएगा और चार सॉल्व पेपर, इसके अलावा बाईस सौ बाईस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न इसमें शामिल है। इन दोनों बुक्स का लिंक दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवा दिया है, तो वहां से ऑनलाइन खरीद सकते हो या नदी की दुकान पर उपलब्ध है तो वहां से भी ले सकते हो।
प्राइवेट का फर्स्ट ईयर का दोस्तों ये ध्यान समझिएगा, इसमें आपका जैसे मैंने बताया तीन गुना खर्चा होता है, लेकिन सरकार ने एक सीमा तय कर दिया है दोस्तों, इस बार तीस हजार मिनिमम से लेकर दोस्तों साठ हजार मैक्सिमम ये अमाउंट है। पहले क्या होता था ना, मनमानी चलता था प्राइवेट कॉलेज का, ये भैया सत्तर हजार अस्सी हजार, मतलब कुछ सीमा नहीं था, लेकिन सरकार ने एक सीमा तय कर दिया कि इससे ज़्यादा प्राइवेट कॉलेज पैसा नहीं ले सकते, रुपया नहीं ले सकते। तो साठ हजार तो मैक्सिमम है, उससे कम। अब अच्छा कॉलेज है, थोड़ा सा रेपुटेटेड कॉलेज है तो इतना ले सकता है, या उससे कम पचास हज़ार चालीस हज़ार, मिनिमम तीस हज़ार तो आपको लेगा ही लेगा, इससे कम आपका काम नहीं होगा फर्स्ट ईयर का। सेकेंड ईयर की अगर हम बात करें दोस्तों, इसका कितना खर्चा है, सेम दोस्तों आपका तीस हज़ार से लेकर आपका साठ हज़ार के बीच में खर्चा होने वाला है। यानी टोटल अगर हम बात करें ना, आप सिंपल मैथ है जोड़ सकते हो दोस्तों, ठीक है। टोटल खर्चा साठ हज़ार से लेकर आपका एक लाख बीस हज़ार के बीच में खर्चा होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दोस्तों मिनिमम बीस हज़ार साठ हज़ार, समझ रहे हो ना, तो आपका कितना 3 गुना, मैक्सिमम 40 एक 20, तो 3 गुना का अंतर है। तो सभी बच्चे चाहेंगे जो 5 लाख बच्चा फॉर्म अप्लाई करेगा कि हमें भैया सरकारी ही मिल जाए, किसको पैसा खर्चा करने का मतलब मन करेगा, ठीक है। अब देखो इसके लिए नंबर कितना लाना होगा, आपको पता है कि दोस्तों 120 इसमें भैया सवाल पूछा जाता है, 120 नंबर का 2.5 घंटे का समय होता है, ठीक है, और निगेटिव मार्किंग भी नहीं होती है, तो भैया जाहिर सी बात है थोड़ा सा ज़्यादा नंबर लाना पड़ेगा। सवाल पूछा जाता है हिंदी से 25 क्वेश्चन, मैथ से 25, साइंस से 20, जीके जीएस से 20, इंग्लिश से 20 और रीजनिंग से आपका 10, टोटल ये होता है। पेपर जो होता है सीबीटी होता है। और इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें ना, हिंदी में सवाल और इंग्लिश में दोनों लैंग्वेज में आपका सवाल पूछा जाता है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला, ठीक है। तो 120 में हम कितना लाए तो हमें सरकारी कॉलेज मिल जाए, ध्यान से समझिएगा दोस्तों। इसके लिए दोस्तों आपको 90 प्लस आउट ऑफ 120 में लाना पड़ेगा, 120 में से 90 प्लस। अब ये ध्यान रखिएगा, इसमें टोटल पोस्ट जो है ना दोस्तों 30,000 से ज़्यादा आपका पोस्ट है, ठीक है, और अप्लाई करने वाला 5 लाख के आसपास चला जाएगा बच्चा। और दोस्तों 30,000 मात्र बच्चों का चलो 30 या 35,000 हार्डली हार्डली मतलब पोस्ट है, तो बाकी बच्चों एक तरह से आप बोल सकते हो ना सरकारी का सीमा है, सरकारी में ज़्यादा सीट नहीं है, सरकारी कॉलेज का मतलब संख्या कम है, तो सरकारी में भैया कंपटीशन तो होगा, उसके लिए 90 प्लस पिछला कुछ डाटा का आधार पर मैं बता रहा हूँ, 90 95 के बीच में आपको भैया लाइएगा तभी हो पाएगा, ठीक है। आपके लिए आपका एक तरह से सेफ स्कोर बोल सकते हो, ठीक है, इतना नंबर लाओ। अब प्राइवेट के लिए आपके मन में सवाल आएगा, सर प्राइवेट के लिए कितना खर्चा होगा। देखो एक मिनिमम पास मार्क्स आपको लाना होगा, कितना है भैया, वो है thirty five percent. Thirty five percent अगर मार्क्स में चेंज करो भैया तो ये 42 नंबर हो जाता है, 42 मार्क्स किसके लिए, अनरिजर्व के लिए, जनरल के लिए। बाकी दोस्तों आप एससी हैं, एसटी हैं और दोस्तों बीसी ईबीसी हैं, बीसी और ईबीसी, इसके लिए कितना है भाई, इसके लिए तय किया गया है 30%। इतना मिनिमम लाओ तो आपको मतलब पास मान लिया जाएगा, यानी 36 नंबर 120 में से। इससे ज़्यादा लाओगे तो फिर प्राइवेट मिलेगा। और इससे मतलब अब मान के चलो दोस्तों 36 है, 37 ला दोगे तो मिल जाएगा, नहीं मिलने वाला। कारण क्या है कि भैया 5 लाख फॉर्म बच्चा अप्लाई कर देगा और सीट 30 से 35,000 है तो कहाँ से मिलेगा, बाकी को फेल कैसे करेगा। तो नंबर आपको जाहिर सी बात है कम से कम 60 के आसपास तो लाना होगा, यानी 50% टोटल 120 का 60 नंबर। तो भैया आपको कम से कम 50 प्लस लाना लाओगे तो प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। और निगेटिव नहीं है ना, तो 120 में 120 बच्चा मारेगा। तो ये दोस्तों मैंने आपको समझा दिया। अगर सस्ता में करना है सरकारी आपको करना होगा, जिसके लिए 90 प्लस टारगेट रखो। प्राइवेट करना है तो आपको 60 के आसपास टारगेट रखो, आपको मिलेगा। खर्चा मैंने आपको बता दिया। अब बहुत सारे बच्चे हमसे पूछते हैं कि सर बीएड करे कि डीएलएड करे, कौन सा अच्छा रहेगा। देखो मैं आपको समझा देता हूँ, हर का दोस्तों रुचि अलग-अलग होता है, प्राथमिकता अलग-अलग होता है। अगर आपको दोस्तों 1 से लेकर 5वीं यानी प्राइमरी तक पढ़ाना है, आपका मन होता होगा ना कि भैया हमें तो बच्चों को पढ़ाना है, ये हमारा, हमारे लिए सही रहेगा, तो आप डीएलएड करो। अगर आपको हायर पढ़ाना है छठी सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं तक, तो आप बी एड कर सकते हो, उसका भी फॉर्म दो से तीन महीने के अंदर आने वाला है, ठीक है। वो ग्रेजुएशन पर होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब बहुत सारे बच्चों के पास फिफ्टी परसेंट मार्क्स नहीं है, जैसे जनरल का, बी सी बी सी का, तो वो कैसे अप्लाई करेंगे, वो बी एड करेंगे। ग्रेजुएशन में अगर फिफ्टी परसेंट प्लस है तो आप बी एड करो। ये दोस्तों मैंने आपको समझा दिया, तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, संपूर्ण जानकारी मैंने आपको दे दी। तो आपके इरादा के ऊपर डिपेंड करता है, अगर एक से पाँचवीं तक आपको पढ़ाना है तो ये आपके लिए है, नहीं पढ़ाना है और आपके पास फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर ट्वेल्थ में नहीं है तो फिर आपके पास बीएड का रास्ता बचता है, तो वो कर सकते हो, ठीक है। खर्चा तो हमने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए दोस्तों फिलहाल बस वीडियो में इतना ही रखते हैं। कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा और चैनल को आप लोग जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा। हम लेटेस्ट वैकेंसी का आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं। धन्यवाद।